Welcome back to our YouTube channel, Nagin Group of Studies, here we are again with our new topic from the chapter Political Parties. प्यारे बच्चो, लास्ट क्लास में हमने पार्टीज के बारे में पढ़ा था कि नेशनल पार्टी किस तरीके से एग्जिस्ट करती हैं और प्लिटिकल पार्टी के सामने क्या क्या उनको चैलेंजिज को फेज करना पड़ता हैं. आज हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं, How can parties be reformed? सबसे पहले आपको इस ट्रोपिक से पढ़ने से पहले आपको यह पता होना चाहिए, कि What is the meaning of reformation? Reform करना क्या होता है और उसका meaning क्या होता है? Reform करना होता है जैसे reform का मतलब अगर अब हिंदी में देखे तो उसका होता है सुधार करना, किसी भी चीज में जब कोई सुधार किया जाता है, तो उसको reform बोला जाता है, तो reform आपके कहीं पे भी हो सकते हैं, जैसे democratic reform हो सकता है, लोकतंतर में सुधार करना, या parties में reform हो सकता है या उसके लावा बजट वगारा में रिफोर्म हो सकता है तो जो changes लाए जाते हैं बैटा किसी चीज़ को better action करने के लिए तो उसको रिफोर्म हो ला जाता है तो इसी बरकार से political parties के उपर भी नज़र रखने के लिए बैटा तो उनमें रिफॉर्म किये जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म करना तब में चीज आती है पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म करने के वेज क्या क्या हो सकते हैं जिसके बारे में हमें पढ़ना आश्यक है बैटा और सबसे पहले रिफॉर्म कर यह तो हमें पता ही करना है लेकिन उसके अलावा जैसे बजट वगरा पर ध्यान अखना candidate की प्रोपर्टी वगरा पर ध्यान अखना ताकि candidate अपनी change ना कर दे पार्टी को पैसे के लिए उस चीजी को ध्यान अखना है तो यह सारे के सारे रिफॉर्म के तरीके के जा सकते हैं अब उसका हमें जो इसमें में पढ़ना मैटा कि political parties को रिफॉर्म किस-किस वेज में किया जा सकता है वो हमें पढ़ना हाव केन parties भी रिफॉर्म जो किस topic में हम discuss करने वाले हैं तो देखिए political parties can be reformed in the following ways a law to prevent the defection of the party member defection का मतलब होता है बैटा जब कोई party member corrupt हो जाता है या आपने democratic के rules के against कोई work करता है तो उसको बोलते हैं उस defection को prevent करने के लिए उस defection को रोकने के लिए एक लाग को apply किया जाता है बैटा party member के उपर in hope of money तक वो जो defection है वो क्यों होगा enough of money के लिए हो गाए and power के was passed in the parliament में which is necessary to strict follow this law तो इस law को क्या किया जाता है बैटा follow किया जाता है बैटा एक law बनाया गया है to prevent the defection तो बैए एक लाग है बैए अमान ले देखो लोगों ने अपना support दे दिया election contest होके party power में आगी अब एक बात तो पक्ये ना जो party आपकी government की formation करेगी तो उस government की formation में उसके सामने क्या आएगी बैटा power भी आएगी अब उस power का इस्तमाल गलत ना हो जाए किसकी hope में बैटा पैसे की hope में और दूसरा power की hope में उसका गलत इसमाल ना उसका use गलत ना तो उसके प्रवेंट देफेक्शन ओप आप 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 मनी ताकि जो पार्टी का मेंबर डिफेक्ट ना हो करप्ट ना हो जाए किसकी hope में बैटा पनी की hope में पावर की hope में इन पार्लियमेंट में तो इस नेसेसरे तो strict follow दिशला तो इसलिए नेसेसरी बैटा उस लोग को क्या करना बैटा फोलो करना and order has been passed second point देखे an order has been passed requiring candidate contesting the election to declare their assets the coder को pass किया जाता है जितने भी candidates बैटा आपका election में contest कर रहे हैं to declare their assets वा अपने assets को declare करे and criminal charges pending against them if any charges अगर कि खामने जरूरी नहीं है बैटा कि सारे कि सारे जितने election के candidate आपके election को contest कर रहे हैं तो उन सब पर criminal charges हो लेकिन अगर हैं किसी पर charges तो उन charges को क्या कर सकते हैं बैटा वो declare कर सकते हैं जो की pending है ऐसी बात तो है नहीं कोई criminal है तो वो order भी pass करना पड़ता है जिस order में आप बताते हो कि आपके आप सामने कितनी आपके पास संपत्ति हैं कितने आपकी assets बगारे हैं जो आपके exist करते हैं इस this was done to reduce अब यह क्यों किया जाता है इसके बारे में भी तो पता होना चाहिए इस was done to reduce the influence of money and criminals in parties ताकि जो influence से मिटा एक तो money का influence जादा ना हो क्योंकि democracy का मानना होता है कि जो political parties में आपका election contest किये जाते हैं या जो formation of government की जाती है political parties के दुआरा अब political parties का मेरा मतलब है group of individuals का मतलब है जैसे political parties government का निर्मान करती है तो उसमें actual में होते तो candidates ही है ना बेटा वो candidates बेटा राजनीती का जो मंच होता है राजनीती की जो stage होते है उसका इस्तमाल पैसा कमाने के लिए ना करें क्योंकि जनता की सेवा के लिए कि आ जाता है ये कोई पैसा कमाने का माध्यम नहीं होता तो इस influence को कम करने के लिए हाला कि ऐसा नहीं होता है आज की टाइम पे जहां पे corruption है भीटा जहां democracy को पीछे रखा जाता है बहुत सारे इसको पैसा कमाने का जरिया समझते हैं तो लेकिन ऐसा democratic government में नहीं होता है तो इस influence को कम करने के लिए कि this is not stage to earn money this is not a business यह कोई business नहीं है जहां एक पैसा कमाने का माद्द है में तो influence को कम करने के लिए और criminal parties में एक्जिस्ट ना करेश के एक्जिस्टेंस को कम करने के लिए बटा तो दन किया जाता है to reduce the influence of the money and criminal in the parties this law also need to be strictly followed और इस ला को क्या किया जाता है बेटा strictly follow किया जाता है तो यह था अपका first क्या था बेटा defection of party member को loss करने के लिए hope of money और power में तो एक low को prevent किया जाता है ताकि उसको necessary के रूप से follow किया जाता है उसके अलावे एक order को pass किया जाता है इसमे रिक्वारी कंडिडेट जो होता है बेटा जो election को candidate election को contest करता है वो अपने assets को criminal charge जो पेंडिंग है उनको क्या करता है बेटा पास करता है this was done to reduce the influence of money and criminal in the parties इसको क्यों done किया जाता है ताकि money के influence को criminal को क्या किया जासके बेटा उसको reduce किया जासके और इस लाग को भी strictly follow किया जाता है थार्ड आता है even political parties should regularly hold organizational elections and file income tax returns वो organizational reaction जो elections होतने मेंटा उनको भी करवाती political party और income tax returns को भी बरना पड़ता था कि उनकी जो assets वगयरा है और जो कि उनकी संपत्ति वगयरा उसके उपर ध्यान दिया जा सके तो ये भी आपके political parties के वी दिन सबकुस किया जाता है it should be made mandatory for the political parties could give at least one third of the party ticket to women candidates और ये भी political parties में women empowerment को बढ़ाने के लिए बटा एक प्रावधान किया गया है आप तो जैसे आपको पता है इसे political parties में नहीं बेटा पूरे लोक सब राध्य सबाम में एक बिल पास किया गया है जिसमें one third जो सीट्स है में टाकिन candidates को दिया गया है वोमेन candidates को दिया गया है तो ये mandatory कर दिया गया जाता है बेटा ये पहले से एक आचल चलाता वारा बेटा कि political parties में one third seats किसको प्रवाइड के जाते हैं बेटा आपकी political parties में women's को प्रवाइड के जाते हैं नेक्स आता है election should be funded by the state election को किसके दोरा फंड किया जाता है बेटा state के दोरा फंड किया जाता है तो ये थी बेटा कुछ party को reform करने की वेज कोई party member defection ना हो जाए money and power के रूप में इसलिए law को पास किया जाता है second candidate को अपने elections में जो assets है या criminal charges बेंड नहीं उसके अगे इंसमेट उनको provide किया जाता है ताकि जो money का और criminal charges के influence को कम किया जा सके इस लाग को strictly follow किया जाता है political parties को organizing elections को hand करते हैं और income tax returns को fill किया जाता है और mandatory है political parties को catalyst उनको one-third है बेटा party tickets किसको women candidates को देना पड़ता है elections should be funded by the state or elections को किसके द्वारा funded किया जाता है बेटा state के द्वारा fund किया जाता है मैंनी suggestion have not been accepted by the political parties सो दस देखो कुछ बहुत सारे suggestion ने बेटा political parties के द्वारा accept नहीं किया जा रहे बेटा लेकिन यह सबसे main important वात यहां पर जो सोचने की है वह यहां सोचने की बेटा suggestions देखो जितने भी low बगेरा है बेटा वो सब political parties के द्वारा क्या किया जाते हैं लेकिन जब बाद आती suggestion की तो यहां पर एक dominant power होती है political party के बास वो suggestions को accept कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती है इट इस according to the will of the party होता है बेटा तो many suggestions have not been accepted by the political parties thus it is important for the public तो यह publicly important होता है to organize protest and rallies to demand the passing law of the effect बेटा तो अगर माले कोई suggestion ऐसा है जिसमें लगता public को यह pass होना चाहिए लेकिन party के द्वारा उसको नहीं माना जा रहा तो उसकी विरोध में जो जनता है बेटा वहिंसा ना करके बेटा एक बिल्कुल प्रोटेस्ट कर सकती है प्रोटेस्ट का मतलब अंदोलन कर सकती है और रैलीज निकाल सकती तो डिमांदा passing the law of this effect जैसे कि आपने देखा होगा कोई भी party मानले पावर में है और जनता को अपनी कोई मांग बनवानी पड़ती तो उसके रूप में क्या निकाले जाते हैं मैटा रैलीज और प्रोटेस्ट निकाले जाते हैं अगर इसका आप एक्जेम्पल करण्ट में देखना चाहेंगे तो जैसे माले कोई भी wrestlers वेएरा उनको अपनी डिमांड करनी है तो वो प्रोटेस्ट निकालते हैं फार्मर्स वेयरा है एक फेमस किसान अंदोलन हुआ था बटा तो फार्मर के दोबारा अंदोलन निकाले जाते हैं या फिर कोई भी समूदाए है जो कि आपकिसी रिलिजिजन से बिलोंग करता है जाट अंदोलन हुआ वो भी किसके लिए था बेटा सरकार के लिए हुआ था तो अगर सरकार को लगता है उससे जो माले पार्टीज के हैड होते हैं जो भी समीतिक हैड होता है उस सरकार के साथ बातचीत करते हैं अगर उन सरकार के साथ ही सेमत ही हो जाते है तो उस प्रोटेस्ट के दोबारा उस को इप्रूण को इंप्रूड करने के लिए पीपल ओस्ट ग्रावद्हन ये चाहते हैं इन चेन इसको लेका ना चाहते हैं पर्लोज गोजंसरों करती है और उसको women के क्या करती है, प्रावधान लेकाती किसके दूआरा, रैली के दूआरा, और उसको क्या करती है, प्रोटेस करती है, तो इस परकार से यह था था हमारी PARTYस को REFORM क्या सिक्किया जाता है, नहिंद लास्ट टाइम बता कर रहा है उसको अपनी टिकलेर करना पड़ता है कि उसकी एस्ट कितनी है जो हैस्ट है पटा वह कहां से उनका सौर्स क्या है सोर्स फ इंकम क्या है कोई क्रीमिनल चार्स तो उनके पर त्रहां भीी नहीं है विटा ताकि जो influence money का बैटा या criminals का parties भी इसको reduce किया जा सके और ला also need to be strictly followed और लोग को क्या किया जा सके बैटा strictly followed किया जा सके So every political party should regularly hold organizational elections बैटा और जो आपकी party होती हो organizational elections भी करवाती है Income Tax Returns को fill भी करवाती है तो यह mandatory हो जा था political parties के लिए और दूसरा political parties के लिए एक और mandatory चीज क्या होती है जो women's होती है मैं बैटा women's को one third seats को provide किया जाता है जो कि आपका पहले से ही होता रहे है लेकिन फिलाल में आपको पता है कि one third जो one improvement को बढ़ाने के लिए बैटा आपका लोकसवा राज्यसवा में क्या है seats को provide कर दिया गया है जो कि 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 के लिए है women's के लिए आपकी प्रेजेंट है पहले जो होता था है लोकल लेवल पर पंचायती लेवल पर पहले से one third था लेकिन अभी बिल पास हुआ है अंडर्वर्मेंट और बीजेपी भारतिये जिनता पार्टी अंडर्दा लेडर्शेपो पावर मानने परदानमंत्री नरंदर मोदी उन्होंने one third seats को किसके लिए लोक्सिमा विराज्य समा में किसके लिए प्रोवाइड कर दिया है वोगन एंपावर्मेंट के लिए भी फिलाल में प्रोवाइड कर दिया गया है उसके लावा कुछ suggestions है जो political parties को दिये जाते हैं जिसमें total dominant party का रहता है domination जो होता है उसमें party आपकी suggestion को accept कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती है अगर आपको party के परती कोई विरोध दिखाना या किसी लाग को पास करवाना है तो जनता इसमें रहलीज और प्रोटेस्ट करती है जिसमें हिंसा होती है या कोई भी violence से बेटा उसको बिलकुल भी आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं जिसकी permission आपको democracy बिलकुल provide करती है और आप उसला को पास करवा सकते हैं तो यह था parties can be reformed that is our last topic एक बार at a chapter at a glance में पढ़ लेते हैं हमने क्या-क्या पढ़ा इसके बारे में सबसे पहले हमने पढ़ा था बेटा इस चेप्टर के मीनिंग के बारे में कि political party क्या होती है फटाफट इन सारी चीजों कर लेते हैं और इस चेप्टर का end करते हैं बेटा यह political party is a group of people who come together to contest elections जो group of people होता है जो कि आपकी political party से बिलोंग करता है जो कि come together एक साथ आता है और elections को contest करता है that is known as political party and hold power in the government और जैसे वह election जीच जीच जाता है तो बेटा उसके बाद वो hold करता है power किसमें government way in the form of the post of the politicians के रूप में आता है बेटा political party is three components तो इसके तीन components होते हैं इसके बारे में मैंने आपको बताया था leaders होते है active members होते है followers होते हैं मैंने आपको समझाया भी था जिसको ticket मिलता है जो election को contest करता है जिसको vote डाल के आते हैं इन the form of MLA for example तो इसको बोलते हैं leader और जो ऐसे होते हैं जो MLA बनने के लिए बिल्कुल बन सकते थे election को contest कर सकते थे पर उनको पार्टी के दवारा ticket provide नहीं किया गया that is known as active members बोले जाते हैं और कुछ ऐसे बटा जो पार्टी को जिनोंने जोइन नहीं किया है लेकिन पार्टी को support करते हैं उनको बोलते हैं फूल ओवर्स बोलते हैं तुस्वरकार से political party के आउतिवेटा group of people होता है जो election को contest करता है गुवर्मेंट में power को stable करता है पावर को hold करता है अलग लग पोस्ट के रूप में और उसके तीन members होते हैं जो election में खड़ा होता that is known as leader और उसके अलावा जिसको ticket नहीं मिला बट खड़ा हो सकता था एक्टिव मेंबर्स और जो लोग है जिन्होंने party को जोईनी कर रहा उसके बावज़ुद party को support करते हैं उस related rallies वेयरक और और सारे काम करते हैं that is known as the followers बोलते हैं उसके बाद आता है बेठा functions क्या क्या होते हैं तो कि इन सारे questions के answer क्या है meaning है उसके लावा जो function करती है तो एक question का answer यहाँ पर वो भी आता है कि में political parties की need क्यों है तो उसमें आता है अब किसी चीज़ की need कब होती है जब उसके में functions बता लगेंगे तो parties क्या करती है elections को contest करवाती है elections को करवाती है in most democracies elections are fought mainly among the candidates democracy election किसके लिए लड़े जाते हैं candidates के लिए put up political parties कि इसके करने के लिए political parties को उनके बीच में elections को contest किया जाता है parties as lack of members and active separated all over the country बहुत सारे members होते हैं जो कि सारी कंट्री में separate होते हैं laws are debated लोग को debate किया जाता है past किया जाता है लाइस लेचर में तो अगर कोई भी आपको smooth functioning के लिए democracy के लिए आपको laws बगारा किया हो शक्ता पढ़ते हैं laws बगारा कि need पढ़ते हैं तो सारे कि सारे जो functions है मेटा हो किसके दौरा किया जाते है political parties के दौरा किया जाते हैं बट यहां पर एक main बात ध्यान रखने की यह है कि political parties के दौरा लोग तो लाए जाते हैं लेकिन उसी political parties के दौरा लाए जाते हैं जो elections को contest करके और उसको win करके आई है और जिसने government की formation किया ऐसा नहीं है कि आपने party formation करती तो आप low बनाने के लिए लोगों बनाना पड़ेगा तब आप parliament में लोगों करते हैं लेकिन at last में बोला तो यही जाएगा ना कि political parties के दौरे लोग बनाये जाते हैं बट उस political party की विशेश्ता क्या आप कोई ना कोई political party तो आएगी ना जो government की formation करेगी तो उसी government के दौरा बनाये जाते हैं जिस government जि क्यों होती है कि ऐसा संभव है कि government की formation हो सकती है और हमें political party की आवशकता विना पड़े इसके बारे में हमने chapter में discuss किया था कि ऐसा हो सकता है कि political parties के विना अगर एक छोटे से reason की हम बात करें किसी constituency की बात करें जहां पर independent कर net voting वेगारा प्राप्त कर लेता है वहां पर उस post क को जीच जाता है मले बन जाता है लेकिन जब भी formation of government की बात होगी पूरे reason के ना चोड़गे एक चोटे सी reason को ना चोड़गे पूरे देश की बात होगी center level पे होगी तो वहां पे आपकी government को effective बनाना बहुत ही beliefs होते हैं बिल्कुल अलग अलग होते हैं लेकिन this is not in the case of political parties because उनकी modus of trendies होते हैं उनकी policies होते हैं और ideas और beliefs होते हैं वो similar होते हैं लेकिन ये ideas और beliefs हैं इंडिपेंडेंट candidates में similar नहीं होते हैं तो that's why एक बड़े level पर आपको अगर government की formation करने तो आपको political parties की आवशकता पढ होती हैं वहाँ पे political parties का होना बहुत ही जरूरी होता है लेकिन या के पढूख कि क्टिकल परकिकल पर्टीक होना यह तो हर जगह हो सकता है अगर आपकी dicitτό ouvert यॉस्टम चाहिए लेकिन फर्क यह होता है वहाँ पे one party system होता है लेकिन political party तो चाहिए न मैंब को क्योंकि आपक वोग एक group of people होना चाहिए और इंग group of people जिनके idea और जिनके beliefs है मैटा वो क्या होने चाहिए same होने चाहिए तो यह ज्यादा जरूरी होता है तो इसलिए हमें government की necessity क्या आउशकता पड़ती है तो rise of political parties directly linked to the emergence of representative democracy तो किसे क्या आती है मैटा representative democracy आती है large scale society ने representative democracy की आउशकता पड़ती है क्योंकि society ज्यादा है और अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में तो population बहुत ही ज्यादा है जो कि independent candidate के बस की बात नहीं political parties को चलाना या sorry देश को चलाना तो यहां पर political parties जैसा कि मैंने आपको बताया था more than 750 parties आपकी रेजिस्टर्ड है एलेक्शन कमेशन आफ इंडिया में जो कि आपका multi-party system है लेकिन यह सारे की सारी parties का जान अखना है यह आपकी contender की रूप में बिलकुल नहीं कि सारे की सारी parties बिलकुल contender है नहीं registration करवाना इतना मुश्किल नहीं है सिर्फ आपको 6% वोट लोग सभा में यह लागिस लेट वे सैंबली में चाहिए जिसमें आपको एक election commission के दोवार एक symbol दे दिया जाता है और आपकी party को recognize कर लिया जाता है कुछ party है बैटा multi-party system में hands for the purpose of contestant election of meaning power the multi-party system में क्या होता है या तो एक party अपने own पे government की formation करती है या फिर independent candidates के साथ या किसी दूसरी party के साथ क्या कर लेती है alliance कर लेती है government की formation कर लेती है और ऐसी government कुम क्या बोलते है है alliance या front बोलते हैं उसके बाद आता है बैटा आपका how can parties be reform अब reform के लिए क्या था constitution was amended to prevent elected MLA MP for changing parties constitution comment किया जाता है ताकि जो आपके MLA और MPs ने बैटा वो parties को change ना करे this was done because many elected representatives were indulging in defection order to become minister for cash rewards बहुत सारे ministers ऐसे होते हैं बैटा जो defection के defection के तोर पर minister बनने के लिए आपकी party को change कर लेते हैं या cash reward लेने के लिए जैसे हैं आपका party system में होता है लेकिन ऐसा होता है लेकिन अगर इसके बारे में पता लग जाता गोर्मेंट पर तो this is a punishable act होता है होता है कैसे है कोई भी independent candidate होता है बैटा वो elections को जीज जाता है तो उसके दोबारा जब एक party अपने ओवन पर government बनाने में सक्षम नहीं होती है तो उसको पैसे provide किये जाते है और पैसे provide करने के बाद उस party को join कर लेता जिसके साथ उनकी इसको फोर्मेशन कर लेते हैं यही ऐसे ही चलता है बैटा लेकिन है पनीशिवल एक्ट है हमारा constitution इसकी permission बिल्कुल नहीं देता और ऐसा होना भी नहीं चाहिए यह कोई पैसे के लिए आपकी party को change करें और government की formation करें उसके बाद आता है challenges to the political parties बहुत important question है कि what will be the challenges of the political parties एक तो lack of internal democracy है बेटा जहाँ पे जो democracy वो party के within इसको follow नहीं किया जाता challenge of dynastic succession है dynastic succession का मतलब क्या है एक leader का बेटा ही leader बनता है जहाँ पे जो deserving candidates है बेटा उनको मोका बिलकुल नहीं मिलता था कि वो party में ticket को प्राप कर पाएं और वहाँ पे elections को विन कर पाएं और growing role of money and muscle power in party specially during elections में क्यावटा growing role of money है जहाँ पर money के द्वारा है muscle power उंडा करती के द्वारा government की formation की कोशिस की जाती है और लोगों को influence किया जाता है जहाँ पर लोग पैसे के लालाज में बैटा अपने voting rights की पार्टी को देते हैं और government की formation करने की कोशिस करते है तो यह भी permission आपके democracy के द्वारा बिलकुल भी नहीं दी जाती है जोड़ा जाता है अगर रिकोगनाइस प्लिकल पार्टी के बार में करें तो यह इसके बढ़ा उसको रिकोगनाइस सेक्षे में लिया जाता है इन पार्टी को रिकोगनाइस पॉलेटिकल पार्टी बोला जाता है अगर हम रिकोगनाइस पार्टी के बार में करें तो 2006 में अगर हमारी सिक्स नैशनल पार्टी थी जिसके बारे हमने डिटेल से पड़ा था जाप इनकी एरो इन सको बिसके बीक्रेश किया जाता जिसके कुछ रिटेरिया जही इन पार्टी मे Week your कर्द सेखिय बूल जाते ही THIS महाझ वाधी पार्टी सम्दा पार्टी राष्टह जिन्ताल है ने अटॉलमे तो इनकी स्टेट सेल पर उते हैं तो यह था आपका पूलिटिकल पार्टी का लास्ट टॉपिक जहां पर हमने एक पार सारे के सारे टॉपिक्स को दोबारा रिवाइज कर लिया एक कौन-कौन सी हमारे टॉपिक्स आएंगे जो कि हमें पढ़ने थे इस परकार से यह चप्ट हो जाएगा आशा करता हूँ आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा इसके बाव जोद अगर आपको चैप्टर में कोई भी प्रेशानी या कोई डाउट रहता तो उसको आप अमेशा की तरह आपके कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं अदर्वाइस इफ यू ला